वालेकुम। आज हम colours of Pakistan chapter 7 की कॉम्प्रीहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें करेंगे compoundword. Compoundword क्या होते हैं? Compound words are formed when two or more words join together to create a word that has an entirely new meaning. यानी compoundwords जो है वो दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के मिलाने से बनता है और जो नया लफ्ज़ बनता है उसके बिल्कुल नए मानी होते हैं। यानी Urdu में हम कह सकते हैं कि दो अल्फाज को मिलाकर एक नया लफ्ज़ बनाना जिसके मानी बिल्कुल फ़र्क होते हैं उसको compoundword कहते हैं। इसकी हम मिसाल समझ लेते हैं। जैसे है फिंगरप्रिंट, तो आप देखें कि फिंगरप्रिंट जो है वो दो अल्फाज से बना है, फिंगर और प्रिंट। फिंगर का मतलब उंगली होता है और प्रिंट जो है छापे को कहते हैं। तो जो उंगली का निशान होता है फिंगरप्रिंट, एक इसका एक ही वर्ड है। इसी तरह टूथ कहते हैं दांत को और पेस्ट कहते हैं किसी भी जो ट्यूब में से माया निकलती है उसको पेस्ट कहते हैं। और इन दोनों को मिलाकर बनता है टूथपेस्ट, यानी दांतों को साफ करने वाली पेस्ट। तो ये टूथपेस्ट एक compoundword है जो कि टूथ और पेस्ट से मिलकर बना है। Circle the compound words in the given sentences. अब आपके सामने कुछ सेंटेंसेस आएंगे, उनमें से compoundwords जो हैं उनके गिर्द आपने दायरा खींचना है। My father brought strawberries for me. अब आप देखें कि स्ट्रॉबेरी जो है वो दो अल्फाज का मजमुआ है। स्ट्रॉ, स्ट्रॉ जो है वो तिनकों को कहते हैं, जैसे गंदम की तिनके होते हैं। और बेरी जो है वो छोटे फ्रूट को कहते हैं जिसमें रसबेरी, ब्लूबेरीज आती हैं। और स्ट्रॉबेरीज ये एक पिंक कलर का फ्रूट होता है, ये स्ट्रॉबेरी कहलाता है। तो आप देखें कि स्ट्रॉ और बेरी दो अल्फाज ने मिलके एक नया लफ्ज़ बनाया स्ट्रॉबेरी। और इस सेंटेंस में जो compoundword है वो है strawberries. Next sentence, I wrote a letter to my friend in my notebook. अब आप देखें कि नोटबुक जो है उसमें नोट लिखने को कहते हैं और बुक जो है वो किताब को कहते हैं। और नोटबुक जो है वो ऐसी किताब होती है जिसमें नोट्स लिए जाते हैं। तो आप देखें कि दो लफ्ज़ नोट और बुक मिलके बिल्कुल एक नया लफ्ज़ बनाते हैं। तो इस सेंटेंस में नोटबुक जो है वो एक compoundword है। नेक्स्ट सेंटेंस है there are many sunflowers in the garden.
बाग में बहुत सारे सूरजमुखी के फूल हैं। अब सन जो है वो सूरज है और फ्लावर किसी भी फूल को कहते हैं, लेकिन सनफ्लावर एक ऐसा फूल होता है जो अपना रुख जिस तरफ सूरज जाता है उस तरफ वो अपना रुख कर लेता है, इसलिए इसको सनफ्लावर कहते हैं। तो सनफ्लावर जो है एक compoundword है, तो हमने इसको इसके गिर्द दायरा खींच दिया। है व्हाट इज़ योर पासवर्ड। आपको पता है कि जब हम कंप्यूटर यूज़ करते हैं तो हम पासवर्ड लगाते हैं, जिससे कंप्यूटर हमारी या ईमेल खोलते हैं तो एक पासवर्ड होता है, और अगर करेक्ट पासवर्ड ना लगाया जाए तो वो कंप्यूटर नहीं ऑन होता। तो आप पास का मतलब होता है पास या फेल। आप सब स्टूडेंट्स हैं, आपको पता है कि अच्छे मार्क्स लें तो पास हो जाते हैं, वरना फेल। और वर्ड जो है वो किसी भी लफ्ज़ को कहते हैं, लेकिन जब हम इन दोनों को मिलाते हैं तो पासवर्ड जो है वो एक compoundword है, तो इसलिए हम इसको एनसर्कल करेंगे। फिर है Sara likes to eat cup cakes. ये कप केक्स हैं। आप देखें कि कप कोई भी प्याली जो है उसको कप कहते हैं, केक कोई भी केक हो सकता है, लेकिन कप केक से मुराद वो छोटा केक होता है। तो दो अल्फाज का मजमुआ हुआ cup and cake, cup cake, इसलिए हमने कप केक्स को एनसर्कल किया। नेक्स्ट है the shopkeeper is wasting my time. Shopkeeper मेरा वक्त ज़ाया कर रहा है। आप देखें कि शॉप जो है वो दुकान को कहते हैं, कीपर उसकी हिफाजत करने वाला, इसीलिए आपने देखा होगा गोल कीपर कहते हैं, विकेट कीपर कहते हैं। कीपर जो है वो किसी भी चीज़ की लुक आफ्टर करने वाला है। तो शॉप कीपर जो है वो दुकानदार को कहते हैं। तो शॉप कीपर जो है वो शॉप और कीपर दो अल्फाज का compoundword है, तो हमने शॉप कीपर के गिर्द दायरा लगाया। इसी तरह आप देखें, पहला हमने जुमला किया my father brought strawberries for me. Strawberry एक compoundword है। सेकेंड सेंटेंस में I wrote a letter to my friend in my notebook. Notebook एक compoundword है। थर्ड सेंटेंस में there are many sunflowers in the garden. बहुत सनफ्लावर्स जो है वो compoundword है। और what is your password, password भी एक compoundword है। और Sara likes to eat cup cakes, ये भी एक compoundword है। और the shopkeeper is wasting my time, shopkeeper जो है वो एक compoundword है। तो पाकिस्तान का मतलब क्या? हम पाकिस्तान का मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसको हम कैसे समझ सकते हैं? जब हम अल्लाह की भेजी हुई किताब को तर्जुमे के साथ समझ कर पढ़ेंगे। तो आज से अपने ऊपर लाजिम कर लें कि आपने कुरान को रोज़ तीन या चार आयात को तर्जुमे के साथ पढ़ना है। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।